हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। आज मैं आप सबके लिए पर्यावरण अध्ययन का एक नया प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ। ये पिछले प्रैक्टिस सेट का बचा हुआ हिस्सा है। पिछले प्रैक्टिस सेट में मैंने आपके पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए थे, उसी के पंद्रह अन्य क्वेश्चन बचे हुए थे जो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक एक क्वेश्चन को देखते रहिएगा और उन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, फिर मेरे आंसर से मैच करके कमेंट बॉक्स में बताना है कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। तो दोस्तों देखते हैं, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन से फिफ्टीन तक कंप्लीट हो गए थे आपके। सिक्सटीन नंबर, अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग वो वीडियोज़ भी देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट वीडियो हैं। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो, तो रेड कलर के बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी रुके हुए या इकट्ठे हुए पानी से हो सकती है? तो इनमें आपको ये बताना है कि इनमें कौन सी बीमारी ऐसी है जो रुके हुए या इकट्ठे हुए पानी से फैल सकती है। इसका आपका पहला ऑप्शन है मलेरिया, दूसरा पोलियो, तीसरा निमोनिया और चौथा है चेचक। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, मलेरिया। तो दोस्तों मलेरिया के मच्छर जो होते हैं ये रुके हुए या इकट्ठे हुए पानी में फैलते हैं और यही इस बीमारी को फैलते फैलाते हैं। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा ठीक है? असम बिहू, उड़ीसा भरतनाट्यम, तमिलनाडु लावड़ी या कर्नाटक कथक। तो इनमें से आपको सही जोड़ा चुनना है। ये हर जगह के प्रसिद्ध नृत्य लिखे हुए हैं जिनमें से एक सही है, बाकी सब गलत हैं। तो इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि असम में जो है ये बिहू डांस प्रचलित होता है, ये फेमस डांस है यहाँ का। और ये जितने भी लिखे हुए हैं गलत लिखे हुए हैं, क्योंकि भरतनाट्यम जो है ये तमिलनाडु का प्रसिद्ध नृत्य है और उड़ीसा और कर्नाटक में जो है ये यक्षगान प्रमुख शास्त्रीय नृत्य होता है। ये आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का मिला लीजिए आप लोग। इसके बाद एट्टीन नंबर क्वेश्चन है, एस्किमो अपने घर इग्नू का निर्माण बर्फ से करते हैं, इसका क्या कारण है? तो इसका आपको कारण बताना है। तो पहला ऑप्शन है बर्फ ठंडी हवा और पानी को अंदर नहीं आने देता है, बर्फ की दीवारों के बीच मौजूद हवा अंदर की गर्मी को बाहर जाने से रोकती है, बर्फ मुफ्त में मिलती है, अन्य सामग्री की कीमत अधिक होती है, ध्रुवीय क्षेत्रों में केवल बर्फ ही उपलब्ध होती है। तो दोस्तों इसका आपका सेकंड नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है, बाकी एक भी ऑप्शन आपको वैज्ञानिक तौर पर सही नहीं लग रहे होंगे। तो सबसे पहले आपको यही चेक करना होता है। इसके बाद बढ़ते हैं नाइनटीन नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बरगद के पेड़ की जड़ों की नहीं है? जड़ें शाखाओं से नीचे लटकती हैं, इसमें जमीन के भीतर जड़ें होती हैं, जड़ें भोजन का भंडारण करती हैं, जड़ें खंभों की तरह पेड़ को सहायता प्रदान करती हैं। तो दोस्तों थर्ड नंबर ऑप्शन गलत है, जड़ें भोजन का भंडारण नहीं करती हैं। और तीनों ऑप्शन सही है कि शाखाओं से नीचे लटकती हैं और ये पेड़ को सहायता देती हैं और जमीन के भीतर भी जड़ें होती हैं। तो आपका थर्ड नंबर ऑप्शन गलत हो जाएगा। इसके बाद बढ़ते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पर। एक नवनियुक्त पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में पढ़ाने से पहले आपकी सबसे पहली प्राथमिकता होगी कक्षा में धीमी गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों की पहचान करना, शिक्षार्थियों के पाठानुसार विस्तृत नोट्स तैयार करना, शिक्षार्थियों का समाज सांस्कृतिक प्रोफाइल या विवरण तैयार करना, पहले से पाठ्य योजना तैयार करना। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन सही होगा कि शिक्षार्थियों का समाज सांस्कृतिक प्रोफाइल या विवरण तैयार करना। यानी कि दोस्तों इसके अंतर्गत शिक्षार्थी का जो पूरा बायोडाटा कहा जाता है, इसमें विद्यार्थी की सभी गतिविधियों को नोट किया जाता है कि उसे क्या चीज़ पसंद है, किस तरह के समाज में रहता है। शिक्षक को शिक्षार्थी के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो सबसे पहली प्राथमिकता इसी को देनी चाहिए। इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि बाकी जो तीनों आपके ऑप्शन दिए गए हैं, देखिए धीमी गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों की पहचान करना, ये तो तभी पहचान कर पाएंगे जब हम पढ़ाना प्रारंभ करेंगे कि हम नए नवनियुक्त हैं तो ये नहीं पता होगा। दूसरी चीज़, शिक्षार्थियों के लिए पाठानुसार विस्तृत नोट्स तैयार करना, नोट्स की कोई इतनी आवश्यकता नहीं पड़ती, समझाना मेन आना चाहिए कि बच्चे को अधिकम आता हो। अगला है पाठ्य योजना तैयार करना, ये भी ये एक आवश्यक चीज़ है, लेकिन जो सबसे प्रमुख चीज़ है वो यही होती है प्रोफाइल या बायोडाटा जानना। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन पर। कविताएं और कहानियां पर्यावरण अध्ययन की अंतर्वस्तु को पढ़ाने में प्रभावशाली हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि कविताएं और कहानियां बच्चों के परिवेश का समृद्ध चित्रण कर सकती हैं, संदर्भित अधिगम परिवेश प्रदान कर सकती हैं, विभिन्न अमूर्त अवधारणाओं को प्रभावशाली तरीके से व्याख्या कर सकती हैं, या फिर सृजनात्मक तथा सौंदर्य बोध, बोध का पोषण कर सकती हैं। तो दोस्तों इन चारों ऑप्शन में आपको चेक करना कौन-कौन सा ऑप्शन सही है। तो बच्चों के परिवेश का समृद्ध चित्रण कर सकती हैं, सही ऑप्शन है। बी नंबर ऑप्शन क्या है कि संदर्भित अधिगम परिवेश प्रदान कर सकती हैं, ये भी सही है। फर्स्ट वाला भी सही है। थर्ड है विभिन्न अमूर्त अवधारणाओं की को की प्रभावशाली तरीके से व्याख्या कर सकती हैं, ये वाला सही नहीं है क्योंकि व्याख्या करने के लिए हमें अवधारणाओं की व्याख्या करने के लिए हमें उन्हें पढ़कर उनके बारे में आना आवश्यक होता है। कविताओं कहानियों के माध्यम से हम किसी कॉन्सेप्ट को क्लियर नहीं कर सकते, अ, मतलब अच्छे से पूरी व्याख्या नहीं कर सकते। अगला डी ऑप्शन है सृजनात्मकता एवं सौंदर्य बोध का पोषण कर सकते हैं, तो ये डी नंबर ऑप्शन भी सही, यानी कि ए बी डी ये आपके तीनों ऑप्शन सही हैं। सी वाला ऑप्शन गलत हो गया, फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही मिला लीजिए आप लोग। अब बढ़ते हैं अगले 22 नंबर क्वेश्चन पर। कक्षा पाँच की शिक्षिका के रूप में आप ईंधन के संरक्षण प्रकरण को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कि, किस संसाधन के उपयोग को सर्वश्रेष्ठ पाते हैं? संदर्भ पुस्तकें, पोस्टर, समाचार पत्र या फिर पाठ्य पुस्तक। तो इसके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो समाचार पत्र है, तो आपका थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो गया। दोस्तों अब बढ़ते हैं 23 नंबर क्वेश्चन पर। कक्षा चार की एक शिक्षिका शिक्षार्थियों से कहती है कि वे अपने कार्यपत्रक, अवलोकन रिपोर्ट और सत्र में एकत्रित की गई सामग्रियों को एक फोल्डर में डाल दे।
इन फोल्डरों को खाली स्थान कहा जा सकता है। तो इन फोल्डरों को क्या कहा जाता है? पोर्टफोलियो, दत्त कार्य, परियोजना कार्य या घटना वृत्तांत अभिलेख। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। अपने आंसर जरूर दें, अधिक से अधिक संख्या में अपने आंसर देते रहें। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन पर। एन सी ई आर टी की पर्यावरण अध्ययन की कक्षा पाँच की पाठ्य पुस्तक में सुनीता अंतरिक्ष में शीर्षक पाठ स्पेसशिप में अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स के अनुभवों का वर्णन करता है। इसे शामिल करने का क्या कारण हो सकता है? यह घटना अंतरिक्ष यात्रियों की ज़िंदगी में झांकने का अवसर देती है, या फिर ये यह घटना स्पेस शिप में भौतिक स्थितियों का वर्णन करती है, यह घटना स्त्री पुरुष लिंग जेंडर रूढ़िवादिता को चुनौती देती है, या फोर्थ नंबर है यह घटना गुरुत्वाकर्षण अवधारणा को समझाने में मदद करती है। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन था कि अंतरिक्ष यात्रियों की ज़िंदगी का वर्णन करती है, उनकी ज़िंदगी में झांकने का मौका देती है। दूसरा भौतिक स्थितियों का वर्णन करती है। तीसरा जेंडर रूढ़िवादिता। ये तीनों सही हैं बिल्कुल, ए बी सी। और डी नंबर गलत है क्योंकि गुरुत्वाकर्षण की अवधारणा को इस तरीके से नहीं समझाया जा सकता। सेकंड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन पर। पर्यावरण अध्ययन की एक शिक्षिका निम्नलिखित कारणों से अपनी कक्षा का प्रारंभ कुछ मुख्य प्रश्न पूछते हुए करती है। सबसे कम प्राथमिकता वाला प्रश्न कौन सा है उसे चुनिए। शिक्षार्थियों का चिंतन उद्दीप्त किया जा सकता है। प्रश्न शिक्षार्थियों में उत्सुकता जगाते हैं। प्रश्न प्रकरण को संदर्भ परक बनाने में मदद करते हैं, या फिर शिक्षार्थियों का चिंतन सीमित किया जा सकता है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन सही है बिल्कुल, दूसरा ऑप्शन भी सही, उत्सुकता जगाते हैं, संदर्भ परक बनाने में मदद भी करते हैं, लेकिन डी नंबर ऑप्शन आपका गलत है क्योंकि शिक्षार्थियों का चिंतन सीमित नहीं किया जा सकता, ना ही करना चाहिए, क्योंकि जितना अधिक चिंतन करेंगे उतनी उनकी अधिगम की क्षमता में वृद्धि होगी। अब इसके बाद बढ़ते हैं 26 नंबर क्वेश्चन पर। किसी क्रियाकलाप के लिए समूह बनाते हुए सामाजिक अध्ययन के शिक्षक को, को चाहिए कि वह सुनिश्चित करे कि लड़के लड़कियों के समूह अलग-अलग हों, उनके अंकों के अनुसार समूह हों, केवल दो समूह बनाए जाएं, प्रत्येक में बहुत से विद्यार्थियों या फिर सभी प्रतिभागियों की सहभागिता और सहयोग सुनिश्चित करें। तो इसका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि सभी प्रतिभागियों की सहभागिता और सहयोग निश्चित करें। सभी प्रतिभागियों की सहभागिता बहुत ही आवश्यक है, उनके बिना अधिगम नहीं कर पाएंगे। और दूसरा है सभी आपस में सहयोगपूर्ण ढंग से कार्य करें, तो आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, मिला लीजिए। इसके बाद बढ़ते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन पर। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में निम्न में से कौन सी विशेषता नहीं होनी चाहिए? यह शिक्षार्थियों की वैविध्यपूर्ण पृष्ठभूमि की जरूरतों को पूरा करती है, यह वास्तविक कहानियों और घटनाओं को शामिल करती है, यह परिभाषाओं और अमूर्त अवधारणाओं की व्याख्या करने पर ध्यान केंद्रित करती है, या फिर यह प्राकृतिक सामाजिक समाज सांस्कृतिक परिवेश को एकीकृत तरीके से प्रस्तुत करती है। तो दोस्तों इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि यह परिभाषाओं अमूर्त अवधारणाओं की व्याख्या करने पर ध्यान नहीं केंद्रित करती है। ये कॉन्सेप्ट आपके साइंस सब्जेक्ट में बताए जाते हैं। ये जो आपको समाज में दिख रहा है, प्राकृतिक परिवेश में दिख रहा है। पर्यावरण हमेशा इसी पर ध्यान देता है और मेनली प्रैक्टिकली कार्य कराने पर ध्यान देता है। तो इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, मिला लीजिए, ये विशेषता नहीं है इसकी। अब इसका 28 नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के संदर्भ में राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 निम्नलिखित में से किसे प्रस्तावित नहीं करती है? बच्चों के अनुभवों और संदर्भों से जोड़ना, हस्तपरक क्रियाकलाप, तकनीकी शब्दावली से परिचित कराना या फिर विषयानुसार उपागम। तो आपके 28 नंबर क्वेश्चन का थर्ड नंबर ऑप्शन सही होगा, तकनीकी शब्दावली से परिचित कराना। ये एनसीएफ 2005 में नहीं बताया है। बच्चों के अनुभवों तथा संदर्भों को जोड़ना, हस्तपरक क्रियाकलाप और विषयानुसार उपागम, ये तीनों सही हैं। सेकंड थर्ड नंबर ऑप्शन जो है तकनीकी शब्दावली से परिचित कराना, ये इसका कार्य नहीं है। इसके बाद 29 नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर के शिक्षार्थियों में मानचित्र बनाने और समझाने के लिए निम्नलिखित में से किन कौशलों के विकास की आवश्यकता है? स्थानों की सापेक्ष स्थिति की समझ, स्थानों की सापेक्ष दूरी दिशाओं की समझ, प्रतीकों और स्केल पैमाने की समझ, स्केल के अनुसार स्पष्ट ड्राइंग बनाना। तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा ये आप लोगों को चेक करना है। तो पहला नंबर ऑप्शन है स्थानों की सापेक्ष स्थिति समझना, ये जरूरी है। स्थानों की सापेक्ष दूरी और दिशाओं को समझना ये भी जरूरी है। प्रतीकों और स्केल पैमाने की समझ ये भी जरूरी है। ये आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन गलत है कि स्पष्ट ड्राइंग बनाना, ये कोई आवश्यक नहीं है। तो आपका सेकंड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ए बी सी पॉइंट जो लिखे हुए हैं सही है, मिला लीजिए आप लोग। अब बढ़ते हैं आज के अंतिम क्वेश्चन पर। और दोस्तों अपने सभी पंद्रह क्वेश्चन चेक करके बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। कमेंट बॉक्स में अपने आंसर जरूर दे दें अधिक से अधिक संख्या में। और जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि उस फोल्डर को क्या कहा जाता है जिसमें शिक्षार्थी अपने समस्त कार्यपरक गतिविधियों के सामग्री, डॉक्यूमेंट वगैरह रखता है, वो भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब बढ़ते हैं आज के अंतिम क्वेश्चन थर्टी नंबर क्वेश्चन पर। प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य संबंधित नहीं है? विज्ञान के आधारभूत प्रत्ययों सिद्धांतों को रटकर याद कर लेना, पर्यावरण को खोजने के अवसर प्रदान करना, अवलोकन, मापन, भविष्य कथन और वर्गीकरण जैसे कौशलों का विकास करना, या फिर भौतिक सामाजिक परिवेश के प्रति संवेदनशील विकास करना, विकसित करना, संवेदनशीलता विकसित करना। तो इसमें पूछा गया कौन सा उद्देश्य संबंधित नहीं है, तो इसका आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, विज्ञान के आधारभूत प्रत्ययों सिद्धांतों को रटकर याद कर लेना। और दोस्तों इसके साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि CTET 2018 नाम की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहां से आप लोग सभी मेरी पिछली वीडियोस देख सकते हैं और अपने आंसर भी दे देना। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें, कमेंट बॉक्स में अपने आंसर देना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।